नमस्कार, अब हम लोग कंडीशंस एक नए न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर Schizophrenia के बारे में डिस्कस करेंगे। इसका बहुत ही वाइड स्पेक्ट्रम है, इसीलिए जब शुरुआती दौर में इसके बारे में पता चला तो कुछ ही सिम्टम्स को लेकर के कंडीशंस को एक्सप्लेन किया गया। बाद में चल करके इसमें बहुत सारे सिम्टम्स और ऐड ऑन किए गए। तो इसीलिए स्टार्टिंग का जो हम डेफिनेशंस देखते हैं उसमें केवल फोर सिम्टम्स पर बात की गई थी। बाद में चल करके इसमें इलेवन सिम्टम्स ऐड किए गए और इसमें कैटेगराइजेशन का बहुत ही वास्ट पैटर्न बनाया गया, जिसमें हम देखते हैं Schizophrenia में किस तरीके के सिम्टम्स ज्यादा हैं, उसके आधार पर Schizophrenia के पूरी पूरी स्पेक्ट्रम, पूरी पूरी कैटेगराइजेशन बनाने का प्रयास किया गया। ओवरऑल देखा जाए तो इसमें जो सिम्टम्स होते हैं उनको मोटे तौर पर पॉजिटिव और नेगेटिव सिम्टम्स के लेवल पर देखा जा सकता है और उसी बेसिस पर हम आगे इस पर प्रोग्नोसिस के बारे में अनुमान लगाने का प्रयास करते हैं। तो बहुत सारी चीजें हैं इसमें जानने की। अगर आप वैसे देखेंगे तो बहुत सारा कंफ्यूज रहेंगे। इसको हिस्टोरिकली किस तरीके से डेवलप होता चला गया, जैसे हमारे पास कोरोना का पहले इन्फॉर्मेशन नहीं था, धीरे धीरे, या फिर हम माइक्रोबायोलॉजी में किसी भी टॉपिक को पढ़ते हैं तो किसी बैक्टीरिया के बारे में कुछ भी जानकारी नहीं होती, बाद में चल करके उसका वास्ट हमारे पास जानकारी पता चलता है, कितना उसके स्ट्रेन है, कितने उसके ग्रुप हैं, फिर सब ग्रुप हैं, सीरोटाइप्स कितने हैं। जैसे हम माइक्रोबायोलॉजी में बात करते हैं वैसे ही किसी भी साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स में, जैसे यहाँ पर Schizophrenia को लेकर के बाद में चलकर बहुत सारी चीजें पता चली। तो शुरुआती जो मामले थे उसमें फोर ए सिम्टम्स की बात कही गई थी। उसके बाद हमने जब इसको और वाइड लेवल पर देखा तो पता चला इसको समझाने के लिए इलेवन सिम्टम्स की आवश्यकता होगी। तो ये सारी चीजें हमें धीरे धीरे करके पता चली और उनका किस तरीके का पैटर्न होगा उसको ध्यान में रखते हुए कई सारे क्लासिफिकेशन किए गए। इसमें मोटे तौर पर देखा जाए तो पेशेंट जो Schizophrenia से प्रभावित होते हैं उनमें या तो पॉजिटिव सिम्टम्स होते हैं या तो नेगेटिव सिम्टम्स होते हैं, और पॉजिटिव सिम्टम्स जिनमें होते हैं उनको मैनेज करना आसान होता है, उसमें अच्छे रिस्पॉन्स की गुंजाइश होती है। जब नेगेटिव सिम्टम्स होते हैं तो उसमें रिस्पॉन्स की गुंजाइश उतनी अच्छी नहीं होती। तो पॉजिटिव सिम्टम्स क्या होते हैं थोड़ा सा उसको देख लेते हैं, फिर हम सारी चीज़ों पर वन बाई वन लेकर के चलने का प्रयास करेंगे। तो पेशेंट जैसे डेल्यूजन के साथ Schizophrenia के प्रभावित हो सकते हैं। हेलुसिनेशन, खासतौर पर यहां पर ऑडिटरी हेलुसिनेशन की कंडीशंस हमें देखने को मिलेगी। disorganised speech क्या होता है उस पर अभी हम बात करेंगे। नेगेटिव में क्या होता है, पेशेंट कुछ बोलेगा ही नहीं, कम बोलेगा, कुछ भी इनिशिएटिव नहीं लेना चाहता। तो जहां ये खूब बोलते हैं यहाँ पर कुछ कम ही बोलते हैं। ये एक बहुत बड़े लेवल पर हमारी जानकारी होती है और जो सिम्टम्स हैं उनको देखना जरूरी है, कितने तरीके के सिम्टम्स हैं, कितने ड्यूरेशन में है, उसके आधार पर हम Schizophrenia के बारे में बता सकते हैं। एफ एम जी ट्वेंटी में पूछा गया था, इसी तरीके से नीट में रिसेंटली पूछा गया क्वेश्चन रहा है। आई सी डी इलेवन जो इंडिया में फॉलो होता है और अमेरिकन जो कंडीशंस है उसमें ड्यूरेशन का डिफरेंस है। आई सी डी इलेवन कहता है Schizophrenia कहने के लिए वन मंथ से ज़्यादा का मामला हो तो आप आसानी से Schizophrenia कह सकते हैं। यानी जो यहाँ गाइडलाइन कही गई है वो वन मंथ की हिस्ट्री की बात कही गई है, जबकि डी एस एम फाइव कहता है वन मंथ तक ब्रीफ साइकोसिस या जिसे एक्यूट साइकोसिस, दोनों ने यही माना है वन मंथ तक के मामले को। लेकिन वन से सिक्स मंथ तक जहां आई सी डी इलेवन Schizophrenia मान लेता है, वन मंथ से ज्यादा जो कुछ भी है वो Schizophrenia ही है, जबकि यहां पर वन से सिक्स मंथ के बीच में स्किज़ोफ्रेनिफॉर्म डिसऑर्डर कहा जाता है और सिक्स मंथ के बाद Schizophrenia कहने की बात अमेरिकन गाइडलाइंस में है। तो हम यही मानेंगे वन मंथ के बाद ही Schizophrenia की कंडीशन, चूंकि हमारा जो कंट्री है वो ICD-11 की गाइडलाइंस को, WHO की गाइडलाइन को फॉलो करता है। तो वन मंथ के बियॉन्ड जो भी है वो Schizophrenia की कंडीशन होगी। अमेरिकन गाइडलाइन के मुताबिक इसके लिए सिक्स मंथ का समय चाहिए। अब किस तरीके का प्रेजेंटेशन होगा वो देख लेते हैं। जैसे हमने पॉजिटिव निगेटिव बहुत सारे सिम्टम के लिए, लेकिन इसमें देखते हैं होता क्या है। जैसे 37 year old male reported that after suffering from a sudden financial loss he developed certain symptoms. क्या है? He started feeling fearful that someone is about to harm him. अचानक से उनमें जो चेंजेस आए उसमें उन्हें लगने लगा कि कोई ना कोई उन्हें नुकसान पहुंचाना चाहता है। वो उनका ईटिंग बिहेवियर, स्लीपिंग बिहेवियर पूरी तरीके से बदल गया। वो he also began to hear voices of a female and her voice would abuse him. उन्हें लगने लगा कोई आवाज़ आती है, जैसे ऑडिटरी हेलुसिनेशन मैंने आपसे कहा था ना, यहाँ हेलुसिनेशन कैसा होता है, ऑडिटरी हेलुसिनेशन। और इसमें लगता है कि कोई उन्हें गाली दे रहा है, या फिर ऐसा भी हो सकता है दो लोग आपस में उसके बारे में बात कर रहे हैं, इस तरीके की स्टोरी यहाँ पर लिखी हुई होगी। जैसे वो कहेगा कि ऐसा लगता है कि दो लोग आपस में बात कर रहे हैं, मेरे दिमाग में ऐसी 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 खबरें आती रहती हैं। ऐसा लगता है कि जब मैं चल रहा हूँ तो ऐसा लगता है पीछे से कोई कमेंट्री कर रहा है, लाइव कमेंट्री कर रहा है, अरे देखो देखो ये इधर जा रहा है, अरे देखो देखो ये ये कर रहा है, इस तरीके की लाइव कमेंट्री, यानी ऑडिटरी हेलुसिनेशन से रिलेटेड पॉइंट्स यहाँ पर कहा गया है। देखिए वॉइस को लेकर के स्ट्रेस डाला गया है, जबकि अल्जाइमर्स में विजुअल हेलुसिनेशन होता है। तो voices of a female and her voice would abuse him and say that he was useless and should kill himself. वो महिला उसे कह रही है तुम किसी काम लायक नहीं, मर जाओ। और उसका सिम्टम एक हफ्ते तक ऐसा रहा और उसके बाद वो ठीक हो गया, एक हफ्ते का सिम्टम रहा। उनका कोई रिलेवेंट पास्ट हिस्ट्री नहीं है, ड्रग अब्यूज हिस्ट्री नहीं है और मेडिकल हिस्ट्री भी नहीं है। तो ये क्या डायग्नोसिस बनाई जा सकती है? तो ये चूंकि एक महीने से कम का समय है ना, तो ये स्किज़ोफ्रेनिफॉर्म नहीं हो सकता है। ये एक से छः महीने के बीच की बात DSM-5 में रखी गई। ब्रीफ साइकोसिस चाहे इंडिया हो चाहे अमेरिका हो, यही कहा जाएगा। Schizophrenia कहने के लिए एक महीने से ज़्यादा एटलीस्ट ICD-11 भी यही कहता है। तो चलते हैं, बात करते हैं Schizophrenia, जिसमें split mind formal thought disorder की एक कंडीशन ये होती है। इसमें Schizophrenia के लिए शुरुआती दौर में जो टर्म दिया गया था वो यूजन ब्लूअर ने दिया था। ब्लूअर ने चार प्राइमरी सिम्टम्स बताए थे। शुरुआती दौर में चार ही प्राइमरी सिम्टम्स रखे गए थे, जिनको फोर ए सिम्टम्स के रूप में बोला गया। जैसे ऑटिज्म, उन्होंने जो शुरुआती दौर में देखा था, उन्होंने कहा कि पर्सन ऑटिज्म यानी सोशल इंटरेक्शन कम रखता है। हालांकि वर्तमान समय में ये नेगेटिव सिम्टम्स की कैटेगरी में आ चुका है। अफेक्टिव फ्लैटनिंग मतलब ये कि कोई फर्क नहीं पड़ता है, चाहे हंसने की बात हो न रोने की, चाहे रोने की बात हो, नो हैप्पी नो सैड। हालांकि ये अब नेगेटिव सिम्टम्स की कैटेगरी में। Ambivalence, inability to decide, association loss, जैसे कुछ भी बात अगर करेंगे तो उनका कोई लेना देना नहीं होगा, एसोसिएशन लॉस, ये disorganised speech के रूप में आप सोच सकते हैं। ऑडिटरी हेलुसिनेशन की कंडीशंस अभी मैंने आपको बताया था। वहां पर जो शुरुआती दौर में जिन कंडीशंस को ब्लूलर ने स्टडी किया था वो निगेटिव सिम्टम्स ज़्यादा थे और उसी के आधार पर Schizophrenia के फंडामेंटल सिम्टम्स का नाम पड़ा फोर ए सिम्टम्स। तो वो था क्या? ऑटिज्म, एसोसिएशन डिफेक्ट या association loss, ambivalence, inability to decide और अफेक्टिव फ्लैटनिंग, ऑटोमेटिज्म नहीं था। इसके बाद कर्ट स्नाइडर आए जिन्होंने 11 साइजोफ्रेनिक फर्स्ट रैंक सिम्टम्स की बात कहा। उन्होंने इस पर डिटेल में स्टडी किया और उन्होंने बहुत सारे सिम्टम्स को शामिल किया गया जो टोटल 11 थे, जिसमें उन्होंने कहा थॉट के लेवल पर 3 डिसऑर्डर्स होंगे, परसेप्शन के लेवल पर 3 डिसऑर्डर होंगे जो हेलुसिनेशन से रिलेटेड होंगे, और यहाँ पर ऑडिटरी हेलुसिनेशन होता है। विजुअल हेलुसिनेशन के जो मामले होते हैं वो अल्जाइमर्स में देखने को मिलते हैं। 3 मेड सिम्टम्स काफी विस्तार से इन्होंने पढ़ा और 2 स्पेशल सिम्टम्स की बात कहा। तो चलते हैं टोटल 11 सिम्टम्स में से कर्ट स्नाइडर के ये जो 11 स्किज़ोफ्रेनिक फर्स्ट रैंक सिम्टम्स हैं कैसे पूछे जाते हैं क्वेश्चन, उसको देखते हैं। 3 थॉट सिम्टम्स जिसमें thought insertion, thought withdrawal, thought broadcast की बात कही गई। उन्हें ऐसा लगता है कि उनके भीतर कोई विचारों को इंसर्ट कर रहा है, ऐसा लगता है जो उनके अपने विचार हैं उसको कोई खींच ले रहा है, कोई विड्रॉ कर ले रहा है, और ऐसा लगता है कि जो कोई ऐसा है जो उसके उनके विचारों को सारी दुनिया को बता दे रहा है। तो इस तरीके के थॉट सिम्टम्स, इसीलिए इसे फॉर्मल थॉट डिसऑर्डर की कैटेगरी में रखा गया। परसेप्शन रिलेटेड जैसे ऑडिटरी हेलुसिनेशन, हेलुसिनेशन आप समझ सकते हैं खासतौर पर ऑडिटरी जिसमें वन पर्सन ऐसा लगता है कि उनके विचारों को कोई समझ करके वही विचार उनके इको करते हैं। टू पर्सन्स में क्या होता है, ऐसा लगता है कि लोग आपस में उनको लेकर के बात कर रहे हैं, अरे देखो देखो ये कर रहा है, ऐसा कर रहा है, इस तरीके की चीज़ें। थर्ड पर्सन इन्वॉल्वमेंट जब होता है तीन लोगों का, तो उसमें वॉइस आर्गुइंग करते हैं, मतलब ये कि पूरी तरीके से ऐसा लगता है कोई बोल रहा है और इतना ज़बरदस्त उनके दिमाग में गूंजता रहता है ये आवाज़ें। फिर मेड या मोटर सिम्टम्स होते हैं जिसमें मेड इमोशन आर अफेक्ट, तो ऐसा पॉसिबल है कि पर्सन एक ही समय हंसें और रोएं। मेड वॉल्यूशन या एक्शन, मेड वॉल्यूशन का मतलब ये कि वो कोई बाहरी व्यक्ति उनको कह रहा है कि आपको ये काम करना ही होगा, फोर्सफुली काम ये करना ही होगा। जैसे वो पर्सन अपने हाथ से फैन को रोकने का प्रयास करेंगे, लोग कहेंगे ऐसा क्यों कर रहा हो, तो उन्हें लगेगा कि किसी ने बोला है, उनके दिमाग में ये बात डाली है, उन्हें करना ही होगा। इसी तरीके से मेड इम्पल्सिव, तो काफ़ी इम्पल्सिव होते हैं, जैसे वो किसी को बुरी तरीके से मारेंगे, अगर बोला जाए क्यों मारा, तो उन्हें उन्हें उनके अनुसार उन्हें लगेगा किसी पर्सन ने उनके भीतर आकर के कहा है कि आपको मारना है, इस वजह से वो मार रहे हैं। तो ये मेड इम्पल्स की घटनाएं होती हैं। फिर दो special symptoms, somatic passivity, passivity control में है, यानी उनके जो बॉडी के सेंसेशंस हैं वो किसी और के कंट्रोल में है। डेल्यूजनल परसेप्शन के मामले भी देखने को मिलते हैं। तो सोमैटिक पैसिविटी ध्यान रखना है, सोमैटिक पैसिविटी ये टर्म बोला जाता है। डेल्यूजनल परसेप्शन, इसमें क्या होता है, रियल परसेप्शन डेल्यूजन के मामलों में, लेकिन अगर अनरिलेटेड हो, जैसे ब्लैक वॉच को देख करके वो अपने आप को दुनिया का रिचेस्ट पर्सन मान ले, तो यानी अनरिलेटेड यहाँ पर डेल्यूजनल कंडीशंस देखने को मिलती है। जिपमेर दिसंबर 19 में पूछा गया question, which of the following is a first rank symptoms. तो ऑटिज्म नहीं है फर्स्ट रैंक, याद है ऑटिज्म नहीं है। Autism, ambivalence, loosening of association, ये फंडामेंटल सिम्टम्स थे जो शुरुआती दौर में दिए गए थे। बाद में चल करके अलग तरीके से फर्स्ट रैंक सिम्टम्स दिए, जिसमें med affect motor med symptoms के कैटेगरी में आता है। एफ पी जी आई 18 में पूछा गया क्वेश्चन, Somatic passivity is present in which of the following schizophrenia में होता है सोमैटिक पैसिविटी, बॉडी के एक्शन जो है किसी और के passively recipient of some sensation, ये Schizophrenia की कंडीशन होती है। जिपमेर 18 में पूछा गया question, which of the following is a first rank symptoms in schizophrenia? Delusion, thought insertion, hallucination, word salad. तो यहाँ पर क्या होता है? Thought insertion. Which of the following is a first rank symptoms in schizophrenia? Thought insertion, ध्यान रहे। Thought withdrawal, thought broadcast. Delusion को फर्स्ट रैंक सिम्टम्स में सीधे तौर पर नहीं रखा है, वहां डेल्यूजनल परसेप्शन की बात कही गई है। हैलुसिनेशन है लेकिन परसेप्शन रिलेटेड सिम्टम्स के तौर पर रखा गया है। वर्ड सैलेड यहाँ डायरेक्टली नहीं है, तो हालांकि होने को ए और सी भी हो सकते हैं, लेकिन ये डायरेक्टली स्टेटमेंट मैच कर रहा है इसलिए हम इसे लेंगे। जैसा कि मैंने आपसे बताया कि यहाँ पर कुछ पॉजिटिव सिम्टम्स होते हैं, कुछ नेगेटिव सिम्टम्स होते हैं। तो हैलुसिनेशन है, डेल्यूजन है, वायलेंस की एक्टिविटीज हैं, तो ऐसे पेशेंट्स का प्रोग्नोसिस थोड़ा अच्छा होता है। परसेप्शन का मतलब क्या है, और परसेप्शन अगर किसी स्टिमुलस के साथ है तो उसे इल्यूजन कहा जाता है, लेकिन अगर वो विदाउट स्टिमुलस किसी चीज़ को परसीव कर रहे हैं तो हेलुसिनेशन कहलाता है। जैसे कोई चीज़ सुनाई दे रही है, प्रॉपर सुनाई दे रही है, दिखाई दे रही है तो प्रॉपर दिखाई दे रही है, जबकि कोई स्टिमुलस नहीं है। हेलुसिनेशन क्लियर होते हैं, थ्री डी होता है, सब कुछ महसूस होता है, लेकिन उस समय पेशेंट को जो भी हेलुसिनेशन की कंडीशंस होती है उसमें पेशेंट का इंसाइट एब्सेंट होता है। निगेटिव सिम्टम्स की बात करें तो एम्बीवैलेंस, एनहेडोनिया की कंडीशन अगर है, एसोशियलिटी है, सोशल इंटरेक्शन कम हो गया है, एलोगिया है, अटेंशन डेफिसिट है, अफेक्टिव ब्लंटनिंग है, तो ये सारी चीज़ें निगेटिव सिम्टम्स की कैटेगरी में आती हैं। INICET में पूछा गया question, all of the following are good prognostic factor in schizophrenia except positive symptom, सही बात है। लेट एज ऑफ ऑनसेट, बिल्कुल ठीक बात है। इंसीडियस ऑनसेट, ये नहीं, अगर इंसीडियस ऑनसेट है, धीरे धीरे है तो फिर अच्छा नहीं है, अचानक से होता तो अच्छा था। एसोसिएटेड विद डिप्रेशन, ये बात सही है, जिन लोगों का मूड डिसऑर्डर के साथ इसका एसोसिएशन होता है उनकी प्रोग्नोसिस अच्छी होती है। तो देख लेते हैं, चूंकि रिसेंटली पूछा गया है, तो good prognostic factor and bad prognostic factor, तो लेटर स्टेज में अगर आ रहा है तो वो अच्छी चीज है, और किसी स्ट्रेसफुल इवेंट के बाद आ रहा है, एक्यूट ऑनसेट है तो अच्छा है। बैड प्रोग्नोसिस का मतलब इंसीडियस ऑनसेट है, ग्रेजुअल ऑनसेट है। Lots of positive symptoms, motor mood symptoms हैं, अफेक्टिव सिम्टम्स हैं, फैमिली सपोर्ट अगर मिल रहा है, family history of mood disorder, female gender है, तो ये गुड प्रोग्नोस्टिक होते हैं। बैड प्रोग्नोस्टिक में इंसीडियस ऑनसेट है, ग्रेजुअल ऑनसेट है, मल्टीपल हॉस्पिटल में उनका पास्ट हिस्ट्री रहा है, कोई सपोर्ट नहीं है फैमिली का, फैमिली हिस्ट्री Schizophrenia की है, मेल जेंडर का मामला है, तो ये सारी चीज़ें बैड प्रोग्नोसिस के साथ होते हैं। इसमें डिसऑर्गेनाइज्ड एंड सिंपल Schizophrenia की जो कंडीशंस होती हैं वो बैड प्रोग्नोसिस के साथ होती है, जबकि कैटाटोनिक और पैरानॉइड Schizophrenia पॉजिटिव सिम्टम्स और शक के जिनमें प्रोमिनेंस होता है वो मामले गुड प्रोग्नोसिस के साथ होते हैं। तो एक साथ रिकॉल कर लें कि DSM 10 और 11 में वन मंथ के बाद Schizophrenia कहा गया, वन मंथ से पहले एक्यूट साइकोसिस की बात कही। DSM 5 के अनुसार जो कंडीशन है वो सिक्स मंथ के बाद ही Schizophrenia कहा जा सकता है, वन मंथ से पहले वो भी एक्यूट साइकोसिस कहते हैं, लेकिन बीच के ड्यूरेशन में स्किज़ोफ्रेनिफॉर्म डिसऑर्डर के नाम से इसे जाना जाता है। तो DSM 5 अमेरिका का है, वो हमें नहीं जानना है, हमें अपनी कंट्री की बात करनी है जिसके अनुसार वन मंथ के बाद ही Schizophrenia कहा जा सकता है। अगले लेक्चर में हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ Schizophrenia के बारे में।